वाले हैं PAK versus NAM, Pakistan versus Namibia. काफी इंटरेस्टिंग ये मैच होने वाला है। ICC men's T twenty world cup का ये बहुत ही शानदार इकतीसवां मुकाबला होने वाला है, सुपर बारह ग्रुप जो है दो का। और आपको बता दें इस वीडियो में जो है आपको पूरी फुल इंफॉर्मेशन मिलेगी, पिच रिपोर्ट की डीपली analysis है, दोनों ही टीम की यहां पर analysis करेंगे कि कौन सी टीम जो है स्ट्रांग है और कौन सी टीम जो है कैसी है। वहीं अगर मैं बात करूं लास्ट फाइव मैचेस की डिटेल्स है और दोनों ही टीम की प्लेइंग इलेवन के साथ साथ यहां पर प्लेयर के स्टैट्स भी आपको बताए गए हैं। तो वीडियो को यार लास्ट तक देखना, जो भी चीज आपको बताई जाती है वो थोड़ा सा फोकस करके और ध्यान देके देखोगे तो ग्रैंड लीग के लिए आपके लिए जो है काफी बेहतरीन ये वीडियो बनने वाली है। अगर हम बात करें इस वीडियो में तो आपके लिए जो है सरप्राइज यहाँ पे गिव भी रहने वाला है। चूंकि दीपावली आ रही है तो सबको जो है यहाँ पर दो सौ रुपीज जो है पेटीएम कैश, गूगल पे, फोन पे मिलेगा, जो जो लोग है जो है सही आंसर करेंगे उनको। उससे पहले आपको बता दें इस वीडियो को स्पॉन्सर करने के लिए खिलाड़ी अड्डा को thank you यार, और खिलाड़ी अड्डा के एप्लीकेशन काफी ट्रस्टेड और जो है मतलब अच्छी एप्लीकेशन है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन आप चेक करिए, वहां पे आपको खिलाड़ी अड्डा एप्लीकेशन की लिंक मिलेगी, वहां से आपको डाउनलोड कर लेना है। Royal11 यार रेफर को डाल लेना और यहां पर आप जैसे ही जो है आओगे तो आप यहां पे पाओगे कि भाई ये बेस्ट एप्लीकेशन है। यहां पर आपको फैंटेसी की टीम्स बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, यहां पर जो है ऑलरेडी आपको कॉम्बिनेशन दिए हुए हैं। इन कॉम्बिनेशन में से जो भी आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन लगे, जैसे कि बाबर आजम का कॉम्बिनेशन और जो है यहाँ पे जे जे स्मिथ शोएब मलिक का कॉम्बिनेशन, या फिर रिजवान का और जे फ्रैंकलिन का, या फिर आप चाहो तो सीधे जो है किसी और भी कॉम्बिनेशन पे आप जो है जा सकते हो। मात्र दस रुपये से यहां पर आप जो है स्टार्टिंग कर सकते हो और जैसे ही Royal11 रेफर को डालोगे आपको दस रुपये मिलते हैं, उन्हीं दस रुपये से आप यहां पे जो है स्टार्ट भी कर सकते हो। सात से नौ गुना ज्यादा जो है आपको यहां पे प्रॉफिट होता है। तो डेफिनेटली भाई ये एप्लीकेशन चेकआउट करना तो बनता है। पॉइंट्स टेबल यार जरूर से पढ़ लेना, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पॉइंट्स टेबल यार नहीं मालूम रहता है तो उसमें जो है उनका लॉस हो जाता है। तो पॉइंट्स टेबल आप जरूर से पढ़ लेना। और अगर मैं बात करूं तो ये एप्लीकेशन आपको पेटीएम विड्रॉ भी देती है, काफी अच्छी एप्लीकेशन है, मैं भी यहां पर खेलना पसंद करता हूं, इसलिए जो है आपको रिकमेंड कर रहा हूं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन चेकआउट करिए, वहां पे खिलाड़ी अड्डा एप्लीकेशन की आपको लिंक मिलेगी। Royal11 आपको रेफर कोड डाल देना है, रेफर कोड डालोगे तो ही आपको दस रुपया मिलेगा, ठीक है, रेफर कोड जरूर से डाल देना। अब बात करते हैं मैच पे, तो देखो यार पाकिस्तान और नामीबिया के बीच में जो मैच हो रहा है ना, यहां पर मेरी जो फेवरेट टीम रहने वाली है वो एज अ जो है फैंटेसी प्लेयर्स, मेरी नामीबिया जो है यहां पे नहीं रहेगी, यहां पर पाकिस्तान मेरा फेवरेट रहेगा। अब यार कुछ बोलना मत ऐसा कि भाई पाकिस्तान को क्यों तू फेवरेट कर रहा है, भाई ऑब्वियसली पैसे का गेम है और पैसे के लिए सभी लोग खेल रहे हैं, तो यार पाकिस्तान यहां पर फेवरेट रहने वाली है, उनके मोस्टली प्लेयर्स जो है हम यहाँ पे लेके जाएंगे। हालांकि अगर जो है पाकिस्तान हार जाए तो थोड़ा अच्छा ही रहेगा। वैसे अगर देखा जाए सुपर बारह का ये जो है ग्रुप दो का मैच है और ये मैच जो है मैच नंबर इकतीस है वर्ल्ड कप का। और ये मैच आपको बता दें Sheikh Zayed Stadium Abu Dhabi के वेन्यू पे शाम को सात बज के तीस मिनट पे खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो देखो यहाँ की जो पिच है ना बैटिंग के लिए जो है उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन बैटिंग के लिए अच्छी हो सकती है। कब? जब जो है पाकिस्तान पहले बैटिंग करे। यहाँ पे चेसिंग करने वाली टीम को डेफिनेटली फायदा होता है, लेकिन जो स्ट्रॉन्ग टीमें हैं जिनके पास अच्छे बैट्समैन हैं वो पहले इनिंग में भी जो है धमाल कर सकते हैं। नामीबिया ने इस वेन्यू पे चार मैचेस खेले हैं, दो मैच विन किया है। पाकिस्तान ने इस वेन्यू पे नौ मैचेस खेले हैं, छह मैच विन किया है।
अगर हम बात करें एवरेज स्कोर तो टोटल आठ अभी तक जो है वर्ल्ड कप के मैचेस हो चुके हैं इस वेन्यू पे। दो बार यहां पर जो है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने छह बार विन किया और दो बार जो है उन्होंने लॉस किया है। तो ये भी आप देख सकते हो बैटिंग यहां पे जो सेकंड टीम करती है उसको एडवांटेज रहता है। टोटल अगर बात करूं तो चौवन मैचेस इस वेन्यू पे हुए हैं, चौबीस बार बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम और तीस बार जो है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एवरेज स्कोर 145 रन है, हाईएस्ट स्कोर 225 रन है, लोवेस्ट स्कोर यहाँ पे छाछठ रन है। स्कोरिंग पैटर्न अगर आप देखोगे 150 रन से नीचे का स्कोर 34 बार बना है, 150 से 170 रन के बीच में 10 बार, 170 से 190 के बीच में 4 बार और 190 से अब जो है यहाँ पे तीन बार बना है। तो ये भी जो है आप यहाँ पे देख सकते हो। टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैचेस की बात करें टोटल इकसठ मैचेस हुए हैं, उनतीस बार बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने बत्तीस बार विन किया है। एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर 162 है, हाईएस्ट स्कोर दो है, लोवेस्ट स्कोर देखोगे तो यहाँ पे सत्तर रन है। स्कोरिंग पैटर्न की ये भी लिखा हुआ है तो वो भी आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। और ये ऑलरेडी हमने आपको बताया कि आठ आठ जो है मैचेस हुए हैं वर्ल्ड कप के इस वेन्यू पे, दो बार बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम और छह बार जो है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। लास्ट जो फाइव मैचेस इस वेन्यू पे हुए हैं ना वो आपको बता देते हैं। अफगानिस्तान और नामीबिया के ही बीच में यहाँ पे लास्ट जो मैच हुआ था उसके बाद जो है अफगानिस्तान ने बासठ रन से जो है ये मैच विन किया था। उसके पहले आप देखोगे 27 अक्टूबर को मैच हुआ था, दो मैच हुए थे इस वेन्यू पे और यहाँ पर भी आप देखोगे तो दोनों ही मैच जो है आठ विकेट से यहाँ पर जो है मतलब एक मैच और एक विकेट मैच चार विकेट से यहाँ पर विन हुआ था, यानी कि चेसिंग करने वाले टीम को डेफिनेटली फायदा रहता है। दोनों ही टीम की अगर कंपेयर करें तो नामीबिया की जो बैटिंग एवरेज है 153 है, जबकि पाकिस्तान की बैटिंग एवरेज आप निकालोगे 173 है। बॉलिंग इकोनॉमी अगर आप देखोगे तो भाई नामीबिया की बॉलिंग इकोनॉमी मतलब हर ओवर में लगभग उनको 8.35 के हिसाब से रन पड़ते हैं, जबकि पाकिस्तान की बात करें 8.12 के हिसाब से इनको रन पड़ते हैं। तो डेफिनेटली ऑन पेपर भी आपको पाकिस्तान की टीम स्ट्रॉन्ग दिखाई देगी। पॉइंट्स टेबल में अगर आप देखोगे नामीबिया की टीम ने दो मैचेस खेले हैं, एक मैच विन किया है, एक मैच लॉस किया है, पॉइंट्स टेबल में फोर्थ पोजीशन पे है। जबकि पाकिस्तान की टीम ने तीन मैचेस खेले हैं, तीनों के तीन मैच जो है लॉस किए हैं और पॉइंट्स टेबल में जो है ये फर्स्ट पोजीशन पे है। यहाँ पे अगर दोनों ही टीम की रिसेंट परफॉर्मेंस आप देखोगे, पाकिस्तान अपने लास्ट के पांच मैचेस में से चार मैच विन करके आ रहा है और नामीबिया अपने पांच में से तीन मैच विन करके आ रही है। यहाँ पे लास्ट फाइव मैचेस की जो है डिटेल्स भी हमने दे रखी है, तो वो भी आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। जैसे कि आप देखोगे पाकिस्तान ने जो है लास्ट का जो तीन मैचेस खेला है, बैटिंग सेकंड करी है और हर बार जो है विन निकाला है। बैटिंग फर्स्ट करते हुए जो है इसके पहले उन्होंने विन निकाला है, तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हो कि बैटिंग फर्स्ट करते हुए जो है जो अच्छी टीमें नहीं रहती हैं उनको वो हरा देते हैं। नामीबिया की बात करें, इन्होंने हालांकि आयरलैंड को जरूर से हराया, स्कॉटलैंड को हराया, लेकिन जो है जब अच्छी टीमों से इनकी फाइट हुई तो वहां पर जो है ये लॉस कर गए थे, तो ये भी ध्यान देने वाली बात है। यहाँ पे प्लेइंग इलेवन की बात करें तो सबसे पहले नामीबिया की प्लेइंग इलेवन देखते हैं। नामीबिया की तरफ से आपको बता दें पिकी व फ्रेंड्स ओपन करेंगे, उनके साथ में जैन ग्रीन है, फिर सी विलियम्स है, जी एरमुस है, उसके बाद डेविड वाइज है, फिर जो है जे जे स्मिथ है, उसके बाद जैन फ्रैंकलिन है और माइकल वेंग है, उसके बाद जो है जैन निकोल है, फिर जो है रूबन है, उसके बाद जो है बर्नेड है। तो ये नामीबिया की प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। इनके प्लेयर रोल भी हमने लिखे हुए हैं, ये प्लेयर रोल आप डेफिनेटली यहां पर पढ़ के जा सकते हो।
पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन की बात करें, रिजवान के साथ में बाबर आजम ओपन करेंगे, वन डाउन पे फखर जमान है, उसके बाद मोहम्मद हफीज है, शोएब मलिक है, आसिफ अली है, इमाद वसीम है, शादाब खान है, हसन अली है, शाहीन शाह अफरीदी है और हरीस रौफ है। तो ये पाकिस्तान की यहाँ पर प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। अगर बात करें आपको गिवअवे में कैसे पार्टिसिपेट करना है, तो यार गिवअवे में पार्टिसिपेट करना बहुत ही ईजी है। PAK वर्सेस जो है आपको लिख देना है NAM। और भाई आपको बता दें यहाँ पर आपको क्या लिखना है, कौन सा प्लेयर सबसे ज्यादा रन मारेगा उसका आपको नाम लिखना है, कौन सा प्लेयर सबसे ज्यादा जो है विकेट लेगा उसका आपको नाम लिखना है। साथ ही साथ आपको ये बताना है कि बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम विन करेगी या फिर जो है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम विन करेगी। और ये आपका जो कमेंट है ना वो सात बजे से जो है पहले अगर आप कर देते हो तो फिर भाई जो है आप विनर लिस्ट में आओगे। और वीडियो को लाइक करना तो यार जरूरी है, तो वीडियो को लाइक भी जोर से कर देना। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार वीडियो को लाइक करिए, काफी मोटिवेशन मिलता है, सपोर्ट मिलता है। वीडियो को लाइक करना काफी जरूरी है, वीडियो को लाइक जरूर से कर दें। अगर हम बात करें यहाँ पर जो है इनकी स्टैट्स की, तो देखो स्टीफन ब्राड लास्ट तीन के मैचेस जो है खेले नहीं, जैन ग्रीन लास्ट मैच में एक रन, सी विलियम्स लास्ट मैच में एक रन, जी एरमुस लास्ट मैच में बारह रन, कोई विकेट नहीं मिला। डेविड वाइज लास्ट मैच में छब्बीस रन, कोई विकेट नहीं मिला। जे जे स्मिथ लास्ट मैच में जीरो जीरो रन प्लस जो है एक विकेट लेकर गए। फ्रैंकलिन को भी लास्ट मैच में कोई विकेट नहीं मिला, उसके पहले जो है उन्होंने काफी विकेट्स निकाले थे। पीकी वे फ्रेंड्स की बात करें लास्ट मैच में तीन रन किए थे। निकोलन निकोल की अगर बात करें तो इन्होंने लास्ट मैच में चौदह रन किए थे प्लस दो विकेट भी लेकर गए थे। रूबन की बात करें लास्ट मैच में ये दो विकेट लेकर गए थे, उसके पहले जो है तीन विकेट। तो इनकी यह बॉलिंग डिटेल्स भी यहाँ पे लिखी हुई है, कौन सा प्लेयर डेथ में गेंदबाजी कराता है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। रूबन की बात करें पावर प्ले में गेंदबाजी कराते हैं, डेथ में गेंदबाजी कराते हैं। डेविड वाइज पावर प्ले और डेथ में गेंदबाजी कराते हैं। इन्होंने कितने ओवर डाले हैं वो भी यहाँ पे लिखा हुआ है, तो वो आप देख सकते हो। पाकिस्तान की तरफ से बात करें तो इनके जो स्टार बैट्समैन है लास्ट मैच में फ्लॉप रहे थे मोहम्मद रिजवान, लास्ट मैच में आठ रन पे गए। बाबर आजम सेकंड मैच में फ्लॉप रहे थे लेकिन लास्ट वाले मैच में 51 किया, दो बार 50 प्लस का स्कोर कर चुके हैं। और आपको बता दें बहुत ही तगड़े जो है दोनों पावर हिटर बैट्समैन हैं। फखर जमान लास्ट मैच में 30 रन, मोहम्मद हफीज लास्ट मैच में 10 रन। वहीं शोएब मलिक ने भी जो है लास्ट मैच में 19 रन किया, उसके पहले 26 रन प्लस एक विकेट जो है लिया था। यहाँ पे अगर मैं बॉलिंग की बात करूं तो इन्होंने सिर्फ पांच बॉलर जो है यूज किए थे। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बहुत सारे इनके पास और भी बॉलर्स है, जैसे कि शोएब मलिक करा लेते हैं, मोहम्मद हफीज करा लेते हैं बॉलिंग, लेकिन उनसे बॉलिंग नहीं डलवाई गई थी। तो डेफिनेटली आज जो है आपको देखने को मिल सकता है कि मोहम्मद हफीज जो है बॉलिंग करते हुए आपको मिल सकते हैं। शाहीन शाह अफरीदी लास्ट मैच में चार ओवर डाला, 22 रन एक विकेट लेकर गए। इमाद वसीम चार ओवर 25 रन दो विकेट लेकर गए। हरी श्रॉफ की बात करें चार ओवर सैंतीस रन एक विकेट। हसन अली चार ओवर एक मैडन अड़तीस रन दिए थे तीन ओवर में और जो है एक विकेट लेकर गए थे। शादाब खान ने चार ओवर में बाईस रन देके एक विकेट निकाला था। तो ये भी जो है आप यहाँ पे देख सकते हो।
टॉप पिक्स की बात करें जो कि स्मॉल लीग में 100% जो है आपको लेना चाहिए, मतलब हेड टू हेड की अगर आप टीम क्रिएट कर रहे हो या फिर थ्री मेंबर की, तो इन प्लेयर्स को आपको अपनी टीम में लेना ही चाहिए, जिसमें हो गए बाबर आजम, इमाद वसीम, रूबन हो गए, जैन ग्रीन हो गए विकेट कीपर सेक्शन से, इनको जो है आप इग्नोर भी कर सकते हो, सी विलियम्स हो गए, शादाब खान हो गए। बाकी और भी जो अच्छे अच्छे पिक्स है आपको आगे बताऊंगा। Captaincy vice captaincy grand league में आपको ट्राई करना है जी एरमुस को, रिजवान को और शाहीन शाह अफरीदी को। ये हमारे टॉप थ्री जो है ग्रैंड लीग की पिक्स रहने वाले हैं, इनको जो है आपको ट्राई करना चाहिए। दोनों ही टीम की यहाँ पर फुल स्कोर डिटेल है और नामीबिया की स्कोर डिटेल, पाकिस्तान की स्कोर डिटेल, तो आप यहाँ पे जो है पूरी स्कोर डिटेल आप पढ़ सकते हो। और हाँ भाई, ये आपका टेलीग्राम का चैनल रहेगा, Telegram Channel की लिंक हमने वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो वहां से आप जरूर से Telegram Channel यार चेकआउट कर लेना। यहाँ पे आपको टॉस की information, playing eleven, dream eleven team जो है देखने के लिए मिलती है। अब आते हैं dream11 पे, जहां पे अपनी टीम रेडी कर लेते हैं। तो देखो यार आज के मैच में मैच भाई हेड टू हेड भी खेलूंगा और साथ ही साथ थ्री मेंबर भी खेलूंगा, जिसकी टीम्स आपको टेलीग्राम पर फाइनल वाली मिलेगी। फिलहाल अगर मैं बात करूं, रिजवान बढ़िया ऑप्शन है, अपनी टीम में लेके जाएंगे, बाबर आजम को लेंगे, साथ ही साथ फखर जमान को लेंगे। यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो देखो सी विलियम्स या जे एर्मुस, जिसको भी आपको लेना है ले लो। मैं यहाँ पे जे एर्मुस को अपनी टीम में लेके जा रहा हूँ। डेविड वाइज हमारी टीम में आएंगे। साथ ही साथ यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो देखो यार यहाँ पे क्रेडिट को देखते हुए मैं जे स्मिथ के साथ में जा रहा हूं। और यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो निकोलन को भी आप साथ में लेके जा सकते हो, जो कि एक अच्छी ऑप्शन है। यहाँ पे मुझे डेफिनेटली मन है आज जो है मोहम्मद हफीज को लेने का, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि यार तीन जो है यहाँ पर जो बॉलर्स हमें मिलते हैं पाकिस्तान की तरफ से, ये अच्छे बॉलर्स हैं, इनको अपनी टीम में लेते हैं। रूबन को अपनी टीम में लिया है आठ क्रेडिट में, उसके बाद पिकी व फ्रांस है, तो भाई इनको अपनी टीम में ले लेते हैं। या फिर आप डायरेक्टली चाहो तो भाई यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो आसिफ अली को या फिर जो है कोई भी प्लेयर अगर मिलता है जो आठ ग्रेड में आपको अवेलेबल हो, उस प्लेयर को आप ले सकते हो। जैन ग्रीन है, जैन ग्रीन ओपन करेंगे, उनको अपनी टीम में ले लेते हैं, क्योंकि बॉलर पे मैं ज़्यादा जो है यहाँ पे मतलब ट्रस्ट नहीं करूंगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करें तो देखो रिजवान और बाबर आजम, इन्हीं में आपको जो है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी जाना चाहिए, क्योंकि दोनों में से एक प्लेयर डेफिनेटली यहाँ पर 50 प्लस का स्कोर जो है करने की क्षमता रखता है। टीम अगर आप देखोगे जैन ग्रीन को लिया है, रिजवान को लिया है, बाबर आजम है, फखर जमान है, जी एरमुस है, डेविड वाइज है, जे जे स्मिथ है, आर रूबन है, उसके बाद जो है हरीश रऊफ है, शाहीन शाह अफरीदी है, हसन अली है। बाबर आजम को वाइस कैप्टनसी दी है, रिजवान को कैप्टनसी दी है। तो ये मेरी टीम यहाँ पे रहने वाली है। आप यहाँ पे चाहो तो यार डेफिनेटली कैप्टन वाइस कैप्टन जो है आप रिवर्स कर सकते हो, बाबर आजम को कैप्टन और रिजवान को वाइस कैप्टन। या फिर अगर मैं बात करूं तो ग्रैंड लीग में इन तीनों को आपको भी ट्राई करना चाहिए वन बाई वन करके। और भाई डेविड वाइज डेफिनेटली रहेंगे ही रहेंगे, क्योंकि बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं और बॉलिंग भी कर लेते हैं, तो उनको भी जरूर से ऐड कर लेना। I hope जो है हमारा वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। और हाँ भाई, गिवे में पार्टिसिपेट करोगे तो दो सौ रुपये जीतने का चांसेस है, तो गिवे में भी पार्टिसिपेट करना, रूल जाके जरूर से सुन लेना कि क्या रूल जो है हमने बताए हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को ऐसे ही देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में।